नमस्कार दोस्तों गुड मोर्निग आई पी ए लटी तवेंटी के सत्रहवे मैच के वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है अब तक आपने हमारे लगभग 15 वीडियो हमारे उटेउ चैनल सी बीटी ए फरनव के माध्यम से देखे हैं सभी वीडियो का अपना अच्छे तरीके से फायदालिया होगा जिन नए दोस्तों ने आज ही हमारा वीडियो प्ली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले क्योंकि जल्दी ही दुबारा से फैल पैसे का जैक पाट में चा रहा है आप सब के कल का वीडियो अपने देखा होगा जिसमें हमने बोला था कि रन एकस और पैतालीस के आसपास बने गए और रन बने एकस और 28 हमने अपने वीडियो में बोला था कि मैच संड्राइजर्स है ड्राबाद जीतेगी और संड्राइजर्स है ड्राबाद ने एक तरफा जीत हासिल की अब तक हमारी इस IPL 2019 में एक यूरेसी मुर्देन 90 प्रतिशत से ज्यादा रही है अब तक 16 मैच हुए है जिन में से हमारे 14 म मेचों की हमने ओपन पोस्ट हमारे यूटेउट चैनल और हमारी वेब साइट के माध्यम से पोस्ट की है लेकिन आप लोगों ने हमारे वीडियो को ज्यादा लाइक नहीं दिया इतनी कंजूसी क्यों करते हो आप लोग लाइक करने आज का मैच कलकत्ता नाई ट्राइडर्स वर्सेस रायल चैलेंजर के बीच आज शाम को आठ बजे बेंगलोर में खेला जाएगा बेंगलोर का मैदान हमेशा बेट में इनको फायदा करता है बेंगलोर का मैदान में चेके छके काफी देखने को मिलते है बंगलोर की टीम अंक तालिका में अभी सबसे नीचे है रायल बंगलोर ने अभी जीत का स्वाध नहीं चखा है चार मैच खेले हैं बंगलोर ने और उसे चारों मैचों में बुरी तरहे से हार का सामना करना पढ़ा है बंगलोर के सारे धुर्धर्ण इस समय नाकाम है एक दम फिसरड़ी है कलकत्ता नाईर ट्राईडर्स ने अब तक तीन मैच खेले हैं तीन में से दो मैच में जीत हासिल की है कलकत्ता के सभी खिलाड़ी अच्छी फार्म में नजर आ रहे हैं आज के मैच में सुरिश नरिंग खेलेगा जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सकाइब नहीं किया है वो हमारे चैनल का तुरंट सब्सकाइब करें ज्यादा से ज्यादा लाइक करें जिसस में हम ज्यादा से ज्यादा ओपन पोस्ट डालें अगर आप लोग लाइक नहीं करोगे तो हमें अच्छा नहीं लगता है और हम ओपन पोस्ट डालना बंद कर देंगे आप सभी का हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद